Hello everyone, welcome to Lucky Education. और अब हम शुरुआत करेंगे map की प्रैक्टिस करेंगे, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है Class 10, इलेवेंथ और ट्वेल्थ के लिए। पहले आज हम इंडिया का map Practice करेंगे, उसके बाद वर्ल्ड का। वर्ल्ड का map इलेवन ट्वेल्थ के लिए इंपॉर्टेंट है, टेंथ के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। तो टेंथ के जो बच्चे हैं वो इंडिया के map पर ही फोकस करें। तो सबसे पहले आप तैयार हो जाओ, एक ब्लैंक map ले लो मेरे साथ, ठीक है। और ब्लैंक map को मैं जैसे जैसे भरता जाऊँ वैसे वैसे आप भी भरते जाना, क्योंकि देखो ध्यान रखना बेटा, map में एक ही चीज़ काम करती है और वो चीज़ है आपकी प्रैक्टिस। जब तक प्रैक्टिस नहीं करोगे तब तक इंडिया का map नहीं समझ में आएगा। देखने से चीज़ें समझ में नहीं आती, करने से चीज़ें समझ में आती हैं, ठीक है। तो ये है आपका इंडिया का map और यहाँ से अब हम शुरुआत करेंगे। बहुत सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर, ठीक है, एक एक करके हम देखेंगे। तो सबसे पहले हम ऊपर से स्टार्ट करते हैं। तो ये वाला जो पूरा एरिया ये पहले हुआ करता था जम्मू कश्मीर, मगर आपको पता है 2019 में जम्मू एंड कश्मीर पहले एक स्टेट हुआ करता था, अब ये दो यूनियन टेरिटरीज में बढ़ जाता है। और कौन कौन सी यूनियन टेरिटरीज हैं? एक है हमारी जम्मू एंड कश्मीर और दूसरी है लद्दाख। तो पहली चीज़ तो यह ध्यान रखना 2019 के बाद। कोई पूछे आपसे आज की डेट में कितने स्टेट हैं, तो आप बताओगे आज की डेट में 28 स्टेट्स हैं और 8 यूनियन टेरिटरीज हैं। ये आज की डेट में याद रखना है आपको। मैं बात कर रहा हूँ 1 अप्रैल 2022 की बात कर रहा हूँ, तो आज की डेट में 28 स्टेट और twenty eight, sorry, 8 union territories हैं। तो यहाँ पर आप भर दो जम्मू एंड कश्मीर, ठीक है। इसके जस्ट बगल में यहाँ पर, I am sorry, यहाँ पर आप भरोगे, अ, जम्मू कश्मीर, तो ये वाला एरिया है जम्मू एंड कश्मीर, ये वाला एरिया है, ये पे भर दो लद्दाख, ठीक है। तो दो हो गए, पहले लद्दाख ज़्यादा बड़ा पार्ट जो है लद्दाख है और ये छोटा वाला पार्ट जो है जम्मू कश्मीर है। इसके नीचे यहाँ पर आप भर दो हिमाचल प्रदेश, एच का मतलब है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश के जस्ट नीचे आप भर दो उत्तराखंड। उत्तराखंड ध्यान रखना, 2000 की बात हम करें तो 2000 में 3 स्टेट बने थे। यूपी से तो बना था उत्तराखंड, बिहार से बना था आपका झारखंड और मध्य प्रदेश से बना था आपका छत्तीसगढ़, ठीक है। तो मैं आपको बता दूँ, ये रहा यूपी, यूपी से बन गया उत्तराखंड, ये रहा आपका बिहार, बिहार के जस्ट नीचे ये बन गया झारखंड, ये रहा आपका मध्य प्रदेश और मध्य प्रदेश के बगल में ये है आपका छत्तीसगढ़। तो इनको भरो मेरे साथ, तो मैंने अभी अभी बताया इनको सबको प्रैक्टिस करना है ढंग से। तो हमने सबसे पहले भर लिया यहाँ पे लद्दाख, जम्मू एंड कश्मीर, ये हो गया आपका हिमाचल प्रदेश, फिर ये हो गया आपका उत्तराखंड, ये हो गया आपका यूपी, यूपी के बगल में हो जाएगा बिहार, बिहार के नीचे हो जाएगा झारखंड और यूपी के नीचे बड़ा सा एरिया जो है ये मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश में से टूट के बना था छत्तीसगढ़, है ना। अब ये रह गए, तो देखो हिमाचल के नीचे ये वाला जो एरिया है यहाँ पे आप भर दो, ये हो जाएगा अपना पंजाब, ठीक है। पंजाब की जस्ट बगल में नीचे की तरफ ये है आपका हरियाणा, पंजाब के बगल में क्या हो जाएगा हरियाणा। और ये छोटी सी जगह जो है ना, ये वाली जगह, इसको आप भर देना, यहाँ लिख देना दिल्ली, ये आपकी न्यू दिल्ली है। छोटी सी जगह जो दे रखी है हरियाणा के नीचे, ये दिल्ली है, ठीक है। इतना भर दिया आपने, वेरी गुड।
और अब ये वाला जो इलाका है बहुत बड़ा सा इलाका है, ये है अपना राजस्थान। क्या है? राजस्थान। तो इंडिया का सबसे बड़ा स्टेट एरिया के हिसाब से कौन सा है आपका? राजस्थान है। ऊपर आपको पता है ये पाकिस्तान है, पाकिस्तान बॉर्डर पर ही अपना राजस्थान है ना। यहाँ पर आपने दिल्ली भरी दी होगी। अच्छा, ये मध्य प्रदेश हो गया। मध्य प्रदेश के नीचे बड़ा सा एरिया ये है महाराष्ट्र। और यहाँ पर ये वाला जो एरिया दिखा रखा है ये है आपका गुजरात। क्या हो जाएगा? गुजरात, नीचे महाराष्ट्र है ना, वेरी गुड। फिर ये आपका महाराष्ट्र हो गया। महाराष्ट्र के नीचे अब देखो लाइन लगा के भगते चलते हैं, ये हो जाएगा कर्नाटक, है ना। और ये छोटी सी जगह जो दिखा रखी है ये है आपका गोवा। इस पर आप क्या लिख दोगे? गोवा लिख दोगे, ठीक है, लिख दिया। इसके नीचे यहाँ पे ये वाली जो जगह छोटी सी, इसको हम बोलते हैं केरल। ये क्या हो जाएगी आपकी? केरल हो जाएगी। हल्की सी पट्टी सी है यहाँ पे दिखा रखी है आपने, ये वाली देखी होगी, ये केरल हो जाएगी। केरल के बगल में ये है आपका तमिलनाडु, ठीक है। तमिलनाडु के ऊपर ये है आंध्र प्रदेश। और आपको पता होगा 2014 में आंध्र प्रदेश में से एक स्टेट बन गया था जिसका नाम है तेलंगाना। क्या बन गया था? यहाँ पर एक स्टेट बन गया तेलंगाना। अभी आपको कमेंट करके बताना है आंध्र प्रदेश की कैपिटल क्या है और तेलंगाना की कैपिटल क्या है, ये कमेंट करके बताना है, ठीक है। ये आपका उड़ीसा हो गया, क्या हो गया? उड़ीसा। और ये मैंने भरवाई दिया था अभी, छत्तीसगढ़ है। और ये आपका झारखंड है, मैंने बताई दिया आपका। और ये देखो बांग्लादेश है, ये ध्यान रखना है, ये क्या है? बांग्लादेश। बांग्लादेश के बगल में छोटी सी जगह बच रही है ना, इसको मैं शेड करके बताता हूँ। ये वाला जो पोर्शन है, ये वाला पोर्शन, इसको हम बोलते हैं वेस्ट बंगाल। क्या बोलते हैं? वेस्ट बंगाल, ठीक है। तो यहाँ तक का हमारा इंडिया का मैप आई होप पूरा हो चुका है। अब हम फोकस करते हैं नॉर्थ ईस्ट इंडिया पर। कहाँ पर फोकस करते हैं? नॉर्थ ईस्ट इंडिया पर फोकस करेंगे, ध्यान से देखना, ठीक है। ये तो हो गया आपका बांग्लादेश, ये हो गया आपका वेस्ट बंगाल, है ना, ये हो गया आपका नेपाल, ये हो जाएगा आपका भूटान। नेपाल और भूटान के बीच में छोटी सी जगह है, इस जगह को हम बोलते हैं भाई क्या? सिक्किम। क्या लिख दोगे यहाँ पे? सिक्किम लिख दो आप, ठीक है। नेपाल और भूटान के बीच में सिक्किम है, सिक्किम की कैपिटल गंगटोक है। बांग्लादेश के कंधों पर, ये बांग्लादेश का कंधा हो गया, कंधों पर है मेघालय, लिख दो। बांग्लादेश के कंधों पर क्या है? मेघालय। बांग्लादेश की ये टांग है, तो टांगों में यहाँ पे है त्रिपुरा, त्रिपुरा भारत का ही है भाई, ध्यान रखना। तो दोबारा देख लो, ये हो गया बांग्लादेश, ये हो गया मेघालय, और ये छोटी सी जगह ये है त्रिपुरा, ये चीज़ हो गई। फिर यहाँ पर ये, ये एरोसा आपको दिखाई दे रहा है, ये वाला एरोसा, ये है आपका आसाम। क्या हो जाएगा? आसाम हो जाएगा, ठीक है, वेरी गुड। तो ये आपने आसाम भर दिया। यहाँ पर ये है अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। तो ये यहाँ तक आपका अरुणाचल प्रदेश है, पूरा की पूरा अरुणाचल प्रदेश। अब देखो एक छोटी सी ट्रिक बताता हूँ, उसके थ्रू आपको तीन चार स्टेट फटाक से याद हो जाएंगे। ट्रिक का नाम है अरुणा की मामी, अरुणा की मामी। अब अरुणा की मामी में देखना क्या क्या चीज़ें आ रही हैं। अरु का मतलब है अरुणाचल प्रदेश, तो ये हो गया आपका अरुणाचल प्रदेश। ना का मतलब है नागालैंड, ये वाली जगह क्या हो जाएगी, नागालैंड हो जाएगी। फिर की को छोड़ दो, माँ का मतलब है मणिपुर, ये वाली जगह हो जाएगी मणिपुर। और फिर लास्ट में ये वाली जगह, ये मी, मी का मतलब है मिजोरम। ऐसे करके आपको तीन चार स्टेट फटाक से याद हो जाएंगे, चार स्टेट। ये पूरा एरिया हो गया अरुणाचल प्रदेश यहाँ तक, फिर नीचे हो जाएगा नागालैंड, नागालैंड के नीचे मणिपुर, और मणिपुर के नीचे आ जाएगा मिजोरम। तो ट्रिक याद रखनी है, अरुणा की मामी, फटाक से याद हो जाएगा। अब एक बार सारे स्टेट फटाक से देखते हैं। नॉर्थ ईस्ट, इन स्टेट्स को हम क्या बोलते हैं, नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स बोलते हैं, नॉर्थ ईस्ट इंडिया वाले सेवन सिस्टर स्टेट्स, ध्यान देना। ये तो देश हो गया बांग्लादेश, त्रिपुरा, मेघालय, आसाम, भूटान, नेपाल, यहाँ पे हो जाएगा सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, ठीक है। और नीचे हो जाएगा आपका बे ऑफ बंगाल। तो हमने सारे स्टेट्स आपको बता दिए, I hope आपको बिल्कुल क्लियर हो गए होंगे। और यहाँ पर आप देखोगे ये हो जाएगा आपका लक्षद्वीप और ये हो जाएगा आपका Andaman and Nicobar, Lakshadweep, Andaman and Nicobar. I hope ये सारे के सारे क्लियर हो गए होंगे, भर गए होंगे। एक बार फिर से देख लो, साउथ Indian States में दोबारा बता रहा हूँ। ये हो गया गुजरात, ये हो जाएगा आपका मध्य प्रदेश, ये हो जाएगा आपका महाराष्ट्र, कर्नाटक, ये हो जाएगा आपका गोवा, ये हो जाएगा आपका लक्षद्वीप, ये हो जाएगी आपकी केरल, ये हो जाएगा तमिलनाडु, श्रीलंका, ये हो जाएगा आपका आंध्र प्रदेश, ये हो जाएगा आपका तेलंगाना, मध्य प्रदेश में मैंने बताया था क्या बना था छत्तीसगढ़, ये हो जाएगा आपका उड़ीसा, ये हो जाएगा आपका वेस्ट बंगाल, ठीक है। इतनी चीज़ आपको भर लेनी है। और नॉर्थ ईस्ट इंडिया वाले स्टेट मैंने भरवाई दिए हैं, ऊपर वाले भी लद्दाख, जम्मू एंड कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, इसके अलावा उत्तराखंड, यूपी, नेपाल, बिहार, बिहार से बना झारखंड, मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश से बना छत्तीसगढ़, राजस्थान, राजस्थान के नीचे ये गुजरात, और हिमाचल प्रदेश के नीचे ये हो जाएगा पंजाब, ये हो जाएगा हरियाणा, और छोटा सा जो एरिया दिल्ली, ठीक है। फिर हम देखेंगे नॉर्थ ईस्ट स्टेट। पहले तो आप ध्यान रखना ये बांग्लादेश है, बांग्लादेश के इधर की साइड में वेस्ट बंगाल, वो कंधों पे है मेघालय, ये हो जाएगा आसाम, ये हो जाएगा आपका भूटान, ये हो जाएगा सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और बांग्लादेश की टांगों में त्रिपुरा, ठीक है। तो ये सारे स्टेट्स हमने देख लिए। यहाँ पर और देख सकते हो नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स, ठीक है। तो ये वाला एरिया तो आपका बांग्लादेश है ही, बांग्लादेश के कंधों पे मेघालय, मेघालय के ऊपर ये हो गया आसाम, ये हो गया अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, ठीक है। तो I hope इंडिया का मैप आप भरना सीख गए होंगे और आता ही होगा, I am sure, नहीं आता तो कोई बात नहीं। इसको आप कम से कम दो तीन बार प्रैक्टिस करो। पहले आपको इंडिया के स्टेट्स के बारे में पता होना चाहिए। स्टेट्स अगर आपको नहीं पता it means आपको बहुत बड़ी समस्या हो जाएगी। तो पहले स्टेट्स याद रखो, स्टेट याद हो जाएंगे तो फिर बाकी चीज़ें हम बाद में कर लेंगे। तो ये पहला वीडियो है। अभी एक दो दिन में आपको इतने सारे वीडियो दूंगा मैं मैप के, कई चीज़ों को भरवाऊंगा मैप के, छोटे छोटे वीडियो आएंगे दो दो तीन तीन मिनट के, उनको प्रैक्टिस करना है आपको, ठीक है। वर्ल्ड का वीडियो भी आएगा, इंडिया का भी आएगा, और भी चीज़ें छोटी छोटी चीज़ें सब लाऊंगा मैं अभी, है ना।